कि यूपि यार्ट भी आवज सकता है उस आवज सकता तो देखते हो ए आपने राजबोरी सात्रवास के उत्रावास के अवसर पर आप सभी ने मुझे बुलाया है निस्द्रों से मैं आप सभी के बीच प्रिया करके खुशी का अनभव करना हूँ और एक ऐसे कारिकरम में आय हूँ जिसके लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई और सुकामना देना चाहता हूँ जैपुर में राजबोरी सात्रवास का निर्मान आने वाले समय में समाच के युवा को उनके सपने को पूरा करने का काम करेगा क्योंकि कोई भी युवा आगे वरता है उसके मन में कोई ना कुछ कर कुजन्य की इक्षा होती है लेकिन कई वार उसके सामने ऐसी परिश्चिती आती है कि वो नहीं कर पाता है आप सभी समाच के बंदों ने यह जो निर्णे लिया है निस्षत रूप से इस निर्णे के माचम से उन युवाओं को दिसा मिलेगी जिनके मन में करने की कुछ समन्ना होती है और वो समन्ना करने की होती है तो उसमें आपका ये छात्रबास मील का पत्थर शाबिश होगा इतना मैं कहना चाता हूं किया उपस्तित मानवाओं के दर्संद से मुझे बहुत प्रसंद्स हुई है और मुझे ज्छान है में इनिंतों में आसोत्र धाम की मेरी हल की यात्रा हुई थी मैं مहाराज जो मैरे सुलसा रामडी महराज ह categorize लाजिमा cooperation है या ही नहीं पूरे देश के अंदर संकर सिंग जी कह रहे हैं पूरे देश के अंदर महाराज खेता राम जी का जो आशीरवाद है मैं देखता हूँ जा भी में जाता हूँ समाज के बंदू आते हैं और जिस तरह का मैं उनका मन और भाव देखता हूँ निश्य द्रूव से मन प्रिसिन होता है उन्होंने अपनी दुराजिस्तान की धर्दी से जा करके पूरे देश के अंदर में जो खुस्वू फैलाने का काम किया है निस्टरोब से मैं मानी हमारे खेतरामजी महराजी के जो उनका आदेश और उनकी प्रेना और उनके आशिर्वास से जो हमें मिला है वो पूरे देश के अंदर हम उस खुस्वू को फैला रहे हैं यहीं नहीं मैं आप से निवेदन करना चाहता हूं यह सात्रवास समाज के यूबाओं को गुडबगता शिक्षा प्रदा प्राप्त करने के लिए एक मजबूत आधार भी बनेगा हम जानते हैं कि किसी हम जान समाज में सकारात्मक बदलापी होता है और सिक्षा ते ही समाज का उद्दार भी होता है क्योंकि आने वाले समय में यहाद़ु आधुनिक यूग में सिक्षा बहुत ही महस्त बूर है हम सभी को ध्यान भी देना चाहिए हमें हमारे उन सभी बच्चों को हमारे युवा नहीं मिल पाती है किसी कारण से वो कि प्रिष्टियों की परिक्टाउं में नहीं ने पाते हैं। यहीं नहीं रहने खाने के सरह क्यार्टां को 然後 डित्व को यह ए 9 सुरिक्षित और सायक बातवरण भी प्रदान होता है जिससे उसका आगे जो बातवरण बनता है उसमें उस बच्चे का आगे जो उसकी खूवी और हो भी होती है उसके माज़कम से वो काम करता है राजपरोई समाज ने एक आधनिक सुझाओं से सुसाचित मुझे विश्वा बित्यार्शियों को एक सांस और आराम रायक बातवरण प्रदान करेगा जो पढ़ाई में सायक भी होगा मेरे प्यारे भाईयों मित्रों में आप सभी को सभी बहुत ही भागिसानी है जिने सात्राबास में रहने का आफसर मिल रहा है इसका पूरा भादा उठाएं कटिन परिस्क्रम करें और अपने लक्त को प्राव्त करें स्वामी बेवे का नंजी ने कहा था कि एक किसमी सदी भारत की होगी और उन्होंने कहा कि उठो जागो और इस देश दुनिया पर था जाओ उस उस ग्रश्टी से यह हमारा जो ठात्रावास है निस्त रूप से स्वामी वेवे का नंजी ने कहा था उस और यह सात्रहमारे चलेंगे और देश दुनिया में अपना नाम करेंगे यह मझे भिष्वास है यही नहीं मेरे भाई और मैंनों थाोग्ती यहन्ट करेंगा जैसा मैंने कहा बारत यह यूवा देश है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोजी जी की प्रांच मिकता है कि उन्होंने युबा सक्टी राज्ट सक्टी के रूप में पेचान मिले और दुनिया में बढ़ता हुआ भारत का गौरव हो और हमारी ये पीड़ी आने वाली युवा पीड़ी दुनिया में अपना नाम रोसन करें। कि युवा पीड़ी दुनिया में बढ़ता हुआ भारत का गौरव हो ये दुनिया में बढ़ता हुआ भारत का गौरव हो ये 2017 के बाद आपने देखने को मिला है। हमारी शिक्षा ये पुनियादी धाजय जब तक ठीक प्रकार से नहीं होगा। हमारी शिक्षा जब तक हमारी कुडवक्ता पूर्ण नहीं होगी। हमारी शिक्षा रोजगार उनमुक नहीं होगी। हमारी शिक्षा कर्टब निष्ट नहीं होगी। हमारी शिक्षा अगर कर्टब निष्टका उसमें उधारन नहीं होगा तो कोई मतलब नहीं होगा। क्योंकि हमारे संस्किर्थी हमारे विचार हमारे मुनियों की अधाथ जोरों ने हमारे संस्कार दिये उन संस्कारों पर चल कर गए भारत को आगे बढ़ाने के लिए काम करना है सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब करने के लिए इनोवर्शन इस्टूडियो कि एक्सडेटर शुरू किया है हमारी सरकार राजस्टान के मिसंगों कर रही है हमने इस वोड के शेटर में वी काम कर रहे है यहां इस वोड की सुद्धा नहीं थी लेकिन हमारी सरकार सब्सक्राइब कर सकता है किसी भी सब्सक्राइब कर सकता है उसके लिए हमने इस वोड की बनाने का काम हमारी सब्सक्राइब करता है यहीं कि सरकार ने हमारी वोड सकती के नरा सकती है कि ऐए न होने वाले पेपर नीक होते थे ़ुन के घटना AND कि बिचक आरिए को रोता था, क्योंकि वह पेपर की तैयारी करता था, पिता जी उसके पेपर की तैयारी कराने के लिए उसको खोश्चन दिलाते थे, उसको कोशिंग कराते थे, लेकिन आई दिन जिस तरह से आप देखते थे, पेपर लीक हो जाते थे, आपने देखा होगा, हमने हमारे संगल पत्र में बाइदा किया था कि किसी भी पेपर को लीक नहीं होने देंगे और जिस तरह से पेपर लीक हुआ है उनको हम बखसेंगे नहीं आप ने देखा होगा आए दिन देख रहे होंगे अभी तो एक इस एक दो चल रहे हैं लेकिन आने वाले समय में और भी आपको देखने को मलेगा आपने देखा होगा लगवाख 108 लोगों को गरपव्टार किया कि यह लोग हैं जिन्हों ने युभाओं के सब्ड़ं को तकना टूर बिया उन्नों काम किया और हमने ढ़ी जहुता ना बीच में कहा था एसे लोग जिन्होंने उन युवाओं के सबनों को तूर तूर किया है हम उनको छोड़ने वाले नहीं है और अभी आप देखते जाएए अभी तो एक तो आठ गिरबदार हुए हैं आने वाले समय में कोई भी हो कैसा भी हो किसी को भक्ता नहीं जाएगा यह मैं आप से कहना चाहता हूं बत्रो पेबर लीग के लावा अंचित तरीकों से परिक्षा पास करने वाले आयोग व्यक्ती महत्पूर पोदों पर पहुंचेगा तो वह नुक्सान नहीं पहुझाएगा क्या अगर आयोग व्यक्ती को कहीं बैठाओ गए तो वह क्या करेगा नुक्सान पहुझाएगा और हमारे पास जब योग गहें तो आयोग व्यक्ती की क्यों लेकिन उस सरकार ने देखा कि जिस तरह से गुन्नीज में से सत्रे पेबर लीग करने का काम किया इतने हम गंबीरता से दिया है और हमने कहा कि हम हैसाइटी गठिद करेंगे हमने वह गठिद भी कर दिया और उन सत्तर अजार पदों को हम भरेंगे लेकिन हम आप से कहना चाहते हैं सत्तर अजार तो हमने कहा हैं लेकिन इससे कहीं ज्यादा पदों को भरने का हम काम करेंगे हमने युवाओं से हमने युवाओं से कहा है कि आप सिंदा मत करिए जितनी बैकें जिन्दी उतनी करेंगे और करेंगे सामाजिकार किसी भी सब समाज की पेचान है और यह हमें एक भैतर दुनिया बनाने की प्रेड़ना भी देता है मैं आप से इतना कहना चाहता हूं मेरे भाईयों कि यूबा समाज का भविस होते हैं उसका विकास राश्ट के विकास का आधार होता है यूबा समाज का भविस होते हैं और यूबा राश्ट का विकास का अधार होता है यूबाओं के जीवन में सकारां पें बदलाओं लाने का कोई भी प्रियास राश्ट निर्माड और राश्ट को मजबूती पिदान करता है मैं इस सात्रावास में के निर्माण में राजपरोज समाज के सदस्तों के असक प्रियासों और समर्पन की सरहना करता हूँ और ऐसे उन भामासाओं को भी जिनों ने इसमें अपना स्योग दिया है उनको भी में बहुत बहुत धन्वाद और फादुबाद देना चाहता हूँ मैं आप से अंत में निवेदन करना चाहता हूँ और वो निवेदन मेरे भाईयों में ये करना चाहता हूँ कि समाज के अतर बहुत बड़ी ताकत होती है, सरकार करती है, लेकिन समाज का जब सहयोग मिलता है, तो सरकार की भी काम करने की गती मिलती है, और सरकार उसी इसाफ पर काम करती है, मैं आपको इतना विश्वाज दिला सकता हूँ, कि आप समाज के द्वारा जो काम करेंगे, हर समाज आपका सहयोग करेगी निष्ट रूप से कोई किसी तरह की वह आईगी तो सरकार आपके साथ है यह में विश्वास दिलाता हूँ देश के निर्मान के लिए पुर्देश के निर्मान के लिए एक बादवन बनाना भी आवे शक है और उस बादवन के माचम से समाज में आने वाली उस पीडी को राष्टा दिखाने का भी हम काम करेंगे। मैं आपसे इतना ही किया चाहता हूं। हम इस भिड़ेस के एक नागरिक होने के नादे हमारे भी कुछ कर्टब हैं। हमारे कर्टब यह हैं कि हम हमारे समाज को हमारे राष्ट को आगे बढ़ाने के लिए हमको क्या करना है। क्योंकि युवा जब 18 साथ का वालता है उसे बोड़ देने का अधकार मिलता है। बड़ी उस्तिता होती है उसकी बार देने की जब मतदासूची मुझका नाम आता है लेकिन मैं यूवा भाईयो मैं एक और निवेदनार करना चाहता हूँ जैसे ही आपको मतदान देने की जम्यदारी मिलती है उसका अधिकार मिलता है उसके साथ साथ कुछ कर्टब भी जुड़ जाते है और कर्टब ये जुड़ जाते है कि हम राष्ट के लिए अपरदेश के लिए हम क्या कर सकते है और ये कर्टबों के माध्यम से हम काम करते है हमारे समाज हजारों सालों का समाज जिस तरह से तला है जिस भाई सारे से तला है जिस संसकारों से तला है हमें उन संसकारों को भी नहीं छोड़ना है उन संसकारों के अधार पर दलना है क्या यह लिखा है अधिकार को लगे हराद भी अधिकार मानता है लेकिन कर्टबों को भी में ध्यान में रखना है और कर्टबों के मात्यम थे हमें हमारे राश्ट को प्रदेश को मजबूत करना है आप अप देखते हैं हमारी केजर की स्कीम हो या हमारी राश्टरकार की स्कीम हो या स्कीम उस गरीब कल्यार के लिए है हमारी इस जिन उस अंत्वे पंट्टी में पक्टी बेड़ा उसके लिए है हम पंडे तीन द्याल उपाज जा कि अंत्वे के भाग को ले करके चलते हैं इसलिए मैं आप से निवेदन करना चाहता हूँ कि हमें एक नागरिक होने का कर्टब च्या हमारे गाओं में हो च्या हमारी धारी में हो च्या हमारे महले में हो च्या हमारे अपार्टमेंट में रहता हो कोई भी ऐसा ब्यक्ति हो चाए आपके पास में वो काम करता हो कोई भी ऐसा ब्यक्ति हो जिसको सरकार की योजनाओं भी आविश सकता है जिसको सरकार की योजना को लाव मिलना चाहिए जिसकी समाज जिस उप्देश के लेकर के चल रही है उससे उसका भला होने वाला हो हम उस समाज के उस अंतंत पाइदान पर खड़े हुए बेक्टी को बुला करके उसका सहेव बन करके उसको आगी पंची में खड़ा करने का का हम कर सकते हैं अंत मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि आप सभी मिलकर के चलेंगे हम सब एक कदम चलेंगे तो निश्य दूरूब को बताया जगंजी ने बताया कि यहां आवज सकता है मैं आपको कहना चाहता हूं हमारी सरकार आपके साथ है आप पताईए निश्चत रूप से हम काम करेंगे हमारे युवाओं के लिए काम करेंगे हमारे उस हमारी उन बाल कांपे बेहनों के लिए काम करेंगे तो आगे चल मेरे मित्र मेरे बड़े मेरे बुजुर्ग बैटे हैं मैं आप सभी को प्रणाम करता हूं नमन करता हूं समाज इस तरह के काम आगे करें आगे आने वाली पीडी को राश्ता दिखाए इस आथार विश्वात के साथ आप सभी ने बुलाया बने बराजमान हमारे सभी संतग новый प्रणाम करता हूं आप सभी को पहुट वतनवार नमसकार जैहिंत भहारत जैरासिस्तान वहीं जैवन प्रणाम की ! आक्वन प्रणाम की ! और एक ओर मैं कहना चाहता हूं कहना प्योंकर बन और पर्यावर्ण मंत्री फी मेरे प्रवासा भी बता रहे थे अरे हिंदू तो वह है जो प्रक्षों को भी पूछता है पाड़ों को भी पूछता है नदियों को को भी पूछता है अगर एक कीटी भी अगर पैर से कहीं धम जाती है तो आहा भराती है यह हिंदू इसे कहते हैं मैं आप से इतना ही कहना चाहता हूं कि मां के नाम एक पेश अवस्ट लगाएं उसकी परवरिस करें पढ़ियावरण के छेत्र में भी हम काम करें क्योंकि हमारी सरकार यह काम भी करती है आपने देखा होगा जब 2014 में मानिये प्रधान मंद्री जी आये से तो लिंगन पात बहुत कम था हर्याणा राजिस्तान इस तरह के स्टेट से लेके नोनों ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया उससे आज लिंगन पात बराबर का आया है हम सामाज एक सरुकार के काम भी करते हैं इस जबाओ